श्रीश वाय नमस्तु भ्यम प्रदीप मिश्र जी के बेल पत्र के उपाय पंडिजी कहते हैं कि इस उपाय से लाखों लोगों को लाप राप्त हुआ है इस टोटके से आपके घर के सारे दुख समाप्त होते हैं और घर में सुक सांती समरिध्धी आती है बेल पत्र के इस टोटके को करने के लिए आपको समार के दिन सुबह इसनान करके सुध्ध हो जाना है उसके बाद अपने घर के शीव मंदिर से निकलें और आस्ते में बेल पत्र के व्रिक्ष से ग्याला बेल पत्र तोड़ें एक बात का ध्यान रखें कि हर बेल पत्र साफ औ कहीं भी कटा फटा नहों इस बेल पत्र को शीव मंदिर लेकर जाएं अपनी अनामिका उंगली और पिले चंदन के लेप की मदद से हर बेल पत्र के उपर ओम लिखकर शीव लिंग के उपर अधित कर दें उसके बाद स्वाच्छे जल से शीव लिंग का अभिशेक करें और अभिशेक करने के बाद से शीव लिंग अभिशेक किया हुआ जल्द थोड़ा सा जल थोड़ा सा घर लेकर वापस आएं और इस का छिड़काओं घर पर करें ऐसा लगाता तीन सो मार करने से सारे दुख समाप्त हो जाते हैं घर में सुक शांती और सम्दिधी बनी रहती है धन्यवाद ऐसे ही अच्छी जान करी के लिए मेरे चनल को लाइक एवन सब्सक्राइब करें